स्टेशन पर तो पुलिस मार ही रही थी, भिखना पहाड़ी में जाके खोज खोज के स्टूडेंट को पीटा जा रहा था। यह न्याय नहीं तो क्या है?
नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं रविकांत। कल RRB NTPC के अभ्यर्थी छात्र ने, तमाम छात्रों ने राजेंद्र नगर रेलवे स्टेशन पर जिस प्रकार से कह सकते हैं कि मांग की थी कि इस एग्ज़ाम के परिणाम में धांधली हुई है और भी तमाम आरोप लगा रहे थे, उसको लेकर तमाम ये अभ्यर्थी हैं, छात्र हैं जो कल आंदोलन प्रदर्शन करने गए थे। क्या कुछ हुआ ये बताएंगे। क्या नाम हुआ भाई साहब?
देखिए, मेरा उत्तम शर्मा नाम हुआ। और जिस तरह से सरकार छात्र आंदोलन को दबाने का प्रयास कर रही है, RRB NTPC में जिस तरह से धांधली हुआ है, और एक कोई यूपीएससी का एग्जाम थोड़े ना है, जिस तरह से नियम कानून बदलाव इसमें किया गया है, ये नाइंसाफ़ी किया जा रहा है हम लोग के साथ में। और निश्चित तौर पे हम लोग एक बहुत बड़ा जन आंदोलन करने का प्रयास करेंगे। और हम लोग के साथ में जो अन्याय हो रहा है, आप देख सकते हैं, एक इस बिहार की धरती पे जेपी आंदोलन छात्र का ही आंदोलन था, और जिस तरह से सरकार हमारे ऊपर अत्याचार कर रही है, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
कल के जो घटना हुई, क्या लगता है सरकार मानेगी?
सरकार को मानना ही पड़ेगा। जिस तरह से मारपीट किया गया है, स्टेशन पर तो मारा ही गया है, भिखना पहाड़ी में घुस घुस के स्टूडेंट को खोज खोज के पीटा जा रहा है। यह न्याय नहीं तो क्या है? हमारे सहयोगी गोविंद जी को चार पांच लाठियां, और भी बहुत सारे साथी संगठन पार्टी से गए हुए थे, हम लोग खुद गए थे आसपास के एरिया में। इतना भयानक स्थिति था। अरे छात्र तो प्रोटेस्ट करेंगे, छात्र किससे मांगेंगे?
मतलब राजेंद्र नगर स्टेशन के बाद भी पीट रही,
एकदम खोज खोज के, खुद एसएसपी, सीनियर एसएसपी वो
तो आप लोग आप लोग ट्रेन इतना पूरा न आने दे रहे हैं न जाने दे रहे हैं, पूरा ट्रेन के नीचे
अरे तो क्या कर सकता है? अगर ऊपर तक मैसेज कैसे जाएगा? इतना दिन से तो लोग विनय कर रहा है कि भाई अब मान जाइए, अब मान जाइए, इसको रिवाइज कर दीजिए रिजल्ट को, जैसे पहले एग्जाम होता है उसे लीजिए, सीबीटी टू को हटा दीजिए।
एक जगह ट्रेन भी जलाने का बात आया है।
नहीं नहीं, बिल्कुल ये गलत बात है, ये सब निराधार आरोप है। कोई छात्र
ट्रेन का सीट थोड़ा सा एक, एक दो शीशा,
नहीं नहीं, ये सब मीडिया का प्रोपेगेंडा दिखाया जाता है कि सीट वगैरह, कहीं कोई छात्र एकदम शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे थे, सिर्फ मैसेज माननीय मुख्य माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री को देने का प्रयास कर रहे थे, इसके सिवा छात्र और कुछ नहीं कर रहे थे। ये सब पुलिसिया बर्बरता जानबूझ के किया गया। पुलिस हर वक्त छात्रों के साथ ही अन्याय करते हैं।
पुलिस ने जानबूझकर ट्रेन को नुकसान
छात्र पुलिस ने नहीं पहुंचा, लेकिन छात्रों को उन्होंने पहले उन्होंने ईटा से पीटा, ढेलाबाजी किया, मीडिया के सारे षड्यंत्र करके छात्रों को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं।
आप आप क्या कुछ कहेंगे? कल आपके ऊपर भी लाठियां बरसी है तमाम जगहों पर, क्या, क्या कुछ दिन भर में क्या कुछ हुआ?
कल हम लोगों ने दो बजे से लेकर के नौ बजे तक हम लोग, हम और हमारे टीम के सारे लोग नौ बजे तक राजेंद्र नगर टर्मिनल पे थे। साढ़े नौ बजे पुलिस क्या की लाठी चार्ज कर दी, आंसू गोले दागने लगे और वो लोग पटरी पे उतर करके पत्थर चलाने लगे। तो इधर से जवाबी कार्रवाई हुआ, लेकिन वो लोगों का संख्या हम लोगों के अपेक्षा ज़्यादा था। तो हम लोग बैक हो गए और बाहर आ गए। पुलिस क्या की
पुलिस पुलिस पूरी पूरी एकदम लाठी डंडे के साथ एकदम आक्रमण।
हाँ, लाठी डंडे और वो लोग अपने प्रोटेक्शन के साथ थे, आंसू गोले दागे जा रहे थे। उसके बाद रगेद रगेद करके मार मारने लगे। लोहानीपुर अंदर घुस करके मारा गया, हम लोगों को भी पिटाई हुआ, चार पांच डंडे पड़े हैं।
कहाँ आप लोग कहाँ कौन वाले एरिया में तैयारी करते हैं?
भिखना पहाड़ी के आसपास लोग छात्र रहते हैं। हम लोग छात्र के कल प्रोटेस्ट में उन्होंने बुलाया था। हम लोग खुद छात्र हैं, छात्रों से जुड़े मुद्दे पे हम लोग जरूर संघर्ष करते थे, पहले भी करते हैं, आज भी कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। ये आंदोलन रुकने वाला नहीं है।
कब से तैयारी कर रहे हैं आप लोग? कब से तैयारी कर रहे हैं आप लोग?
देखिए, हम लोग जो छात्र थे उन लोग के से कांटेक्ट में हम लोग रहते हैं, उनका ये प्रोटेस्ट था तो हम लोग भी सहयोग किए उन लोग को। अब देखिए कि देश के नरेंद्र मोदी बोलते हैं कि साठ परसेंट हमारी आबादी युवाओं की है, तो युवाओं की जब आबादी है तो छात्र हित का जब मुद्दा है, हम लोग तो दो ही मांग उठा रहे हैं इसमें, एक तो rrb में जो धांधली हुई है एनटीपीसी में उसको जांच किया जाए, दूसरा कि जिस तरह से आपने सीबी टू का लागू कर दिया गया है इसमें उसको भी ख़त्म कर दिया जाए, सिंगल एग्जाम लिया जाए ग्रुप डी के एग्जाम में।
2019 में परीक्षा निकलती है, 2021 और 2022 में रिजल्ट आता है, वो रिजल्ट भी इस तरह से पूरा का पूरा धांधली, ग्रेजुएट वाले लड़के इंटर वाले लड़के से कंपटीशन कर रहे हैं। ये बताइए किस तरह से, मतलब ये क्या हो रहा है देश में? शिक्षा व्यवस्था तो एकदम खत्म करके रख दिया गया है, स्टूडेंट तो एकदम सड़क पे आ गया है, छात्रों का तो कोई सुनने वाला ही नहीं है। छात्र मजबूरी बस कल राजेंद्र नगर स्टेशन गए हैं और कोई भी आंदोलन का शुरुआत बिहार से ही होता है। इस बात को सरकार को ध्यान, ये आंदोलन रुकने वाली नहीं है, ये आंदोलन लंबा चलेगी और छात्र और सरकार को झुकना पड़ेगा और छा, छात्रों का बात को मानना ही पड़ेगा।
rrb का एग्जाम
अब अब आगे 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 क्या करिएगा? आगे अब कल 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 के ये से लगता है प्रोटेस्ट से, कल के प्रोटेस्ट से लगता है कि सरकार मानेगी?
नहीं मानेगी तो हम लोग निरंतर करते रहेंगे। आज मुजफ्फरपुर में हो रहा है, हम लोगों के भी साथी मुजफ्फरपुर के टीम जो भी हैं सब लोग मुजफ्फरपुर में आज ब्लॉक किए हुए हैं, गया में भी हो रहा है। तो अब ये मामला बढ़ते जाएगा, सरकार नहीं मानेगी तो उसको मानना पड़ेगा। इसके लिए हम लोग आंदोलन करते रहेंगे और जब तक न्याय नहीं मिल जाता है स्टूडेंट को, जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम लोग उसके लिए आंदोलन करते रहेंगे।
कब से तैयारी कर रहे हैं आप?
हम हम लोग कर रहे हैं 2010 से।
लोहानीपुर और भिखना पहाड़ी के तरफ इन लोगों का कहना है कि उधर भी पुलिस जा जा करके घुस घुस करके पीटने का काम की है। और भी तमाम बातें हैं, और क्या कुछ कहिएगा?
देखिए रविकांत जी, मैं <clears throat> साफ संदेश देना चाहता हूं सरकार पे, इस पे जल्द से जल्द संज्ञान लेकर इस निर्णय जो दिया गया, थोपा गया छात्र के ऊपर, इसको वापस लिया जाए और ग्रुप डी का एग्जाम सिंगल एग्जाम लिया जाए। और दूसरी चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, ये तो आंदोलन बिहार से उठकर पूरे प्रदेश और पूरे भारतवर्ष में होगा और छात्र हित के मुद्दा को सरकार को झुकना पड़ेगा निश्चित तौर
मोदी जी को क्या कहेंगे? rrb ये तो सेंट्रल का ना एग्जाम था, इस पे क्या कहेंगे?
मोदी जी को यही कहना चाहूँगा, जिस तरह से किसानों का बिल वापस लेने का काम किए हैं, ठीक उसी तरह से ग्रुप डी का जो एग्जाम है सिंगल एग्जाम होना चाहिए और एनटीपी rrb ntpc में जो धांधली हो रहा है उसको निष्पक्ष जांच कराने की हम लोग मांग कर रहे हैं छात्र हित में। नहीं तो पूरा देश का चक्का जाम करने का हम लोग काम करेंगे और बिहार से लेकर नेपाल की तराइयों से गंगा की गहराइयों तक हम लोग ट्रेन को रोकने का काम करेंगे और छात्र हित में आंदोलन करेंगे और हम लोग गांधी मैदान में भी इकट्ठा होंगे आने वाले समय में।
क्या कहेंगे मोदी जी को?
मोदी जी को सबसे पहले तो छात्रों पे बर्बरतापूर्ण कार्रवाई जिन पुलिस वालों ने किया है उनको अविलंब सस्पेंड कर दिया जाए। 100 से ऊपर पुलिस छात्र मतलब कि हॉस्पिटल में भर्ती हैं और लगभग 500 से ज़्यादा घायल हैं। और इस तरह से लोगों को फंसाने का काम नहीं किया, झूठा नाम दिया जा रहा है, लगभग 200 लड़के को नामजद किया जा रहा है। ये बिल्कुल गलत है, छात्रों के जीवन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है।
फिर करिएगा ट्रेन रोकने फिर जाएगा, मतलब चलती ट्रेन में भी।
तो वो अरे तो क्या दिक्कत है, मर उससे बढ़िया कि भूखे मरने से बढ़िया है कैसे मर जाए लोग, क्या करेगा इतना लंबा उम्र जी के।
बेरोजगारी का आलम के कारण।
बेरोजगारी आलम इस तरह से क्या कर सकता है, लोग मजबूर है, लगातार मजबूर है। ग्रेजुएशन वाले छात्रों को इंटर वाले छात्रों के साथ दौड़ा रहे हैं तो क्या हो रहा है।
देखिए सबसे महत्व
आप आप क्या कुछ कहिएगा नरेंद्र मोदी जी को अभी?
देखिए मोदी जी आए अपना जो है हिंदू हिंदू करके आए, अभी ना वो रोजगार पे ध्यान दे रहे हैं ना शिक्षा पे ध्यान दे रहे हैं। तो युवा को क्या चाहिए? युवा को पहले रोजगार चाहिए ना। आप रोजगार के प्रति कोई कदम ले रहे हैं ना शिक्षा के प्रति वैसा कोई ठोस कदम ले रहे हैं। तो इसके लिए हम लोग छात्र के लिए हमेशा आंदोलन करते रहेंगे और करते आए हैं और करते रहेंगे। मोदी जी चाहे जितना कतनो लाठी डंडा जो केस केस करवाना है, जितना नाम आगे हम लोग यदि जो इससे नहीं मानेगी, हम लोग अभी शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे हैं, नहीं मानेगी तो उग्र आंदोलन करने के लिए बाध्य हो जाएंगे।
नो लाठी डंडा। अब अगला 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 क्या करिएगा? अगला क्या नाम हुआ आपका?
गोविंद सिंह मेरा नाम हुआ।
अंकित चंद्रायन नाम।
ये तीनों बेरोजगारी का आलम यह है कि एक छात्र कह रहे हैं कि इससे अच्छा है कि वो मार ही दे या मार ही जाते, तो अलग अलग बातें हैं। ये बिहार के मुद्दे को लेकर मैं लगातार आते रहता था, ये सेंट्रल के एग्जाम को लेकर धांधली को लेकर बंदी था, तमाम बातें कह चुके हैं। ये अभ्यर्थी हैं, तैयारी करते हैं पटना में और तमाम बातें सुना चुके हैं कि कैसे पुलिस बर्बरतापूर्वक लाठियां बरसा रही थी। लाठियां कब से बरसाना शुरू हुआ था?
देखिए लाठियाँ करीब शाम में बरसाना स्टार्ट किए ये लोग, जब देखे साढ़े नौ बजे देखिए जब लगा कि ये लोग कंट्रोल नहीं हो रहा है, हम लोग शांतिपूर्ण ढंग से वहाँ पे छात्र लोग बैठे हुए थे और ये आंसू
साढ़े नौ बजे
कुछ छात्र उग्र भी हुए थे, बोला गया कि ढेला भी मारे थे।
देखिए वहाँ पे छात्र रहेंगे तो अपने नारेबाजी करेंगे ही करेंगे, निश्चित तौर पे सरकार को से मांग करेंगे ही करेंगे।
जी, हम वही
पुलिस ढेला चलाई थी कि या स्टूडेंट ढेला चलाई?
पहले पुलिस ने चलाई, फिर स्टूडेंट ने चलाया।
फिर स्टूडेंट।
जी।
चलिए, ये तमाम बातें हैं, तमाम बातें आ चुकी है, तमाम बातें और भी मैं मुद्दे लगातार बिहार से जुड़ी हुई है अभ्यर्थियों को खास करके मुद्दे मैं जरूर लाऊंगा और पॉलिटिकल न्यूज़ तो मैं सुनाता ही रहता हूं। अभी के लिए इतना ही कहूँगा। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।